चलिए friends, आज हम लोग सिंपल और इजी सा samosa recipe स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी के लिए यहाँ पर मैंने दो cup maida लिया है। इसे मैं अभी चलनी से छान लूँगी अच्छे से। अब इस मैदे में मैं एक छोटा चम्मच ajwain का डाल रही हूँ। ajwain डालने से ये क्रस्ट का जो कवर का जो टेस्ट होता है समोसे का बहुत अच्छा आता है। और इसमें मैंने एक छोटी चम्मच नमक डाला है। अब हमें इसका आटा गूंदना है अच्छे से। जैसे आप रोटी के लिए आटा गूंदते हैं, उससे ये आटा थोड़ा कड़क होना चाहिए। इस आटे को गूंद गूंदने के लिए हम इसमें एक चम्मच घी का यूज़ करेंगे। आप घी के जगह पे डालडा भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने कटोरी में पानी ले लिया है, उस हिसाब से मैं गूंदूंगी अब इसका आटा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर वन टेबलस्पून घी का यूज़ किया है। इससे आपका क्रस्ट जो बनेगा वो बहुत क्रिस्पी बनेगा, बहुत अच्छा बनेगा। अब मैं इसे घी को अच्छे से आटे में मिक्स कर ले रही हूँ और हमें इसे कड़क आटा गूंदना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए, एक साथ में ज़्यादा पानी ना डालें। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसका आटा गूंद लिया है। ये रोटी के आटे से थोड़ा कड़क आटा होगा। अब हमने आटा गूंदने के बाद इसे रेस्ट करने देना है। गीले कपड़े से आप इसको ढककर रख दें। अब दूसरी कढ़ाई में यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल लिया है। उसमें मैं एक चम्मच घी का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो सिर्फ घी में या सिर्फ तेल में भी बना सकते हैं। जब घी और तेल गर्म हो जाए तो उसमें मैंने एक छोटी चम्मच जीरा डाला है। एक छोटी चम्मच rai डालेंगे, सरसों के दाने। यहाँ पर आप हरी मिर्च काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला है, मैंने पाउडर का यूज़ किया है। हम एक चुटकी हींग भी डालेंगे इसमें। अब यहाँ पर हम लोग मसाले डालेंगे। तेल में ही हमें दो छोटे चम्मच dhaniya powder डालना है और इस टाइम पे गैस का फ्लेम लो होना चाहिए friends, आप ज़्यादा गैस का फ्लेम ना रखें। यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला और एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। अब हम इस मसालों को अच्छे से भून लेंगे। याद रखें गैस एकदम स्लो रखें जिससे मसाले जले नहीं। हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने सात से आठ medium size के आलू बॉईल करके छील करके रख लिए हैं, वो हम इसमें डालेंगे।
अगर आपके पास बड़े साइज़ के आलू हैं तो आप तीन से चार आलू भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मसाले में मिलाना है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करना है। यहाँ पर मैंने amchur powder डाला है। एक छोटा चम्मच amchur powder डालेंगे। amchur powder ना हो तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, स्टफिंग रेडी करेंगे समोसे के लिए। आपको सब कुछ अच्छे से मिला देना है और थोड़ा सा धनिया पत्ती आपको ऊपर से डालनी है, उसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। धनिया पत्ती डालने के बाद आप अच्छे से मिक्स करके गैस ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। कभी भी स्टफिंग भरनी हो आपको किसी चीज़ में तो स्टफिंग ठंडी होनी चाहिए। अब जो हमने मैदा गूना हुआ था samosa बनाने के लिए, चलिए उसे देखते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी लोई ले ली है। जितनी आप कोई भी पराठा बनाने के लिए जितनी बड़ी लोई लेते हैं उतना बड़ा आपको लोई ले लेना है और हमें इसे बेलना है। आप देख सकते हैं मैं इसे लंबा बेल रही हूँ, आपको इसे गोल नहीं बेलना है, इसे थोड़ा लंबा बेलना है आपको, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। आपको इसे बहुत पतला नहीं करना है, ना बहुत मोटा रखना है। ज़्यादा मोटा रखेंगे तो पकने में ये समय लेगा और ठीक से पकेगा नहीं। तो आप इसकी जो थिकनेस है इसे कम से कम ही रखिए, जिससे ये अच्छे से पक जाए और क्रिस्पी हो जाए। आप देख सकते हैं मैंने इसका लंबा सा एक लोई मैंने अच्छे से बेल ली है। बेलने के बाद अब हम इसे बीच में से काटेंगे। हम इसके दो भाग करेंगे, यानी हमारा एक लोई में से दो समोसे रेडी होंगे। आप देख सकते हैं मैं इसके बीच में से कट कर रही हूँ चाकू की मदद से। तो आप जितनी बड़ी लोई लेंगे फ्रेंड्स, उस हिसाब से आपकी समोसे बनेंगे। अगर आप बहुत बड़ी लोई लेंगे तो आपके समोसे स्टोर जैसे बड़े-बड़े बनेंगे और अगर आप छोटी लोई लेंगे तो छोटे समोसे बनेंगे। आप देख सकते हैं जिस साइड से मैंने चाकू से काटा है उस साइड में पानी लगा रही हूँ थोड़ा, और उसे हम लोग फोल्ड करके कोन जैसा बना लेंगे। आप देख सकते हैं कोन को अच्छे से हमें अच्छे से सील कर देना है जिससे वो खुले नहीं। और इस कोन में हमें ये दो चम्मच के करीब स्टफिंग भरनी है जो हमने अभी रेडी की है।
हम कॉर्नर्स पे पानी लगा लेंगे अच्छे से, जिससे पानी जो है हमारे मैदे को चिपकाने में हेल्प करेगा, अच्छे से सील करने में हेल्प करेगा। आप देख सकते हैं मैं चारों साइड्स पे अच्छे से पानी लगा दे रही हूँ। और आपको अच्छा samosa बैठने वाला चाहिए, अच्छे से बैठे जो, तो आप देख सकते हैं मैंने इसके जो बीच का जो पोर्शन था उसको मैंने फोल्ड करके तब उसको मैंने चिपकाने स्टार्ट किया, जैसे आप Video में देख सकते हैं। तब आपका samosa अच्छे से प्रॉपरली बैठेगा, गिरेगा नहीं, जैसे हम लोग बाज़ार से खाते हैं वैसा samosa बनेगा। तो आप ये स्टेप ध्यान से देखिए, मैं एक और आपको करके बताती हूँ कि कैसे आपको samosa बनाना है। जिस साइड हमने चाकू से काटा है उस साइड हमें फिर से पानी लगा लेना है और हमें अच्छे से उसे सील कर देना है, कोन जैसा बना लेना है। अच्छे से आपको उसे प्रेस करके चिपका लेना है, जिससे आपका samosa कहीं से भी खुला ना हो, नहीं तो वो तेल में जाकर खुल जाएगा और सारा तेल समोसे के अंदर चला जाएगा, जो हमें नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने एकदम अच्छे से उसे सील कर दिया है और मैंने अभी कोन जैसा बनाकर अपने हाथ में रख लिया है। हाथों के हथेलियों के बीच में आपको रखना है, जिससे आप उससे फीलिंग जो हमने बनाई है फीलिंग अच्छे से भर सकें, स्टफिंग जो भी है। आप दो चम्मच के करीब स्टफिंग भरकर अच्छे से प्रेस कर लें, जिससे अच्छे क्वांटिटी में स्टफिंग हमारे समोसे में जाए। आप देख सकते हैं मैं स्टफिंग अच्छे से प्रेस कर रही हूँ समोसे में और फिर हम चारों साइड से वापस से पानी लगा लेंगे। आपने देखा जो samosa है मैं किस हिसाब से उसको आगे से फोल्ड कर रही हूँ, जिससे कि उसे एक बेस मिले। देखिए अभी मैंने इसे फोल्ड किया। अब इस बेस को आपको समोसे से जॉइन कर देना है, जिससे आपका samosa प्रॉपरली बैठेगा, मतलब गिरेगा नहीं, जैसे हम लोग बाहर के समोसे खाते हैं वैसे होगा। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है समोसे काटने के लिए। मैंने एक छोटा सा मैदे की गोली डाली है देखने के लिए तेल गरम हुआ है कि नहीं। हमारा तेल अच्छे से गरम हो चुका है, तो अब हमें इसे मीडियम आंच पर अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है, अच्छे से फ्राई करना है। चारों साइड से हमें गोल्डन ब्राउन क्रस्ट आने तक हमें इसे अच्छे से तलना है। ये बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है friends. अभी लॉकडाउन का टाइम है तो हमें बाहर जाने नहीं मिल रहा है, तो आप घर पे अपने friends और family के लिए ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी और आप कौन से रेसिपीज़ और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए और जितना हो सके इस Video को शेयर कीजिए और घर पर बनाइए एकदम सिंपल, इजी और बहुत स्वादिष्ट समोसे।
आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, चटनी। आप देख सकते हैं हमारे समोसे अच्छे से ब्राउन हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं चारों साइड से। तो इसे अच्छे से हम लोग पका लेंगे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक। वैसे भी बारिश का मौसम है फ्रेंड्स, तो बारिश के मौसम में समोसे खाना बहुत अच्छा लगता है सबको। तो आप हेल्दी इजी समोसे रेसिपी ये ट्राई कीजिए। आप देख सकते हैं, देखिए हमारे समोसे कितने अच्छे क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन रेडी हुए हैं। अब मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ। आप इसे एब्जॉर्बेंट पेपर पे रख के इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर इसे गर्मा गर्म परोसिए अपने friends और family को। और अगर आपको मेरा ये Video अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching.